नमस्कार, dv news में आपका स्वागत है। कांग्रेस नेता priyanka gandhi इस समय wayanad lok sabha seat पर हो रहे उपचुनाव के लिए जोरदार कैंपेनिंग कर रही हैं। कुछ घंटे पहले उन्होंने प्रचार करते हुए जनता से वोट मांगे। उन्होंने कहा कि गृहिणी के रूप में उनके तीस साल के अनुभव ने उन्हें योद्धा बना दिया है। प्रियंका ने कहा कि वह क्षेत्र की जनता के मुद्दों के लिए लड़ेंगी। उन्होंने ये भी कहा कि गृहिणी होने के नाते उनकी आवाज भी बुलंद है और इस बात की पुष्टि उनके पति रॉबर्ट वाड्रा भी कर सकते हैं। कांग्रेस नेता की इसी बात पर सभा में आए सभी लोग हंस पड़े। प्रियंका ने चुंगथारा में एक नुक्कड़ सभा को संबोधित करते हुए कहा कि मैं तीस साल से गृहिणी हूं, इसीलिए मेरी आवाज बुलंद है। आप मेरे पति से पूछ सकते हैं, वह आपको बता देंगे। साथ ही जब मैं लड़ती हूं तो वास्तव में लड़ती हूं, इसीलिए आपके सामने एक योद्धा है। उन्होंने कहा, मगर आप मुझे मौका देंगे तो मैं आपकी समस्याओं को हर मंच पर उठाऊंगी और आपके लिए लड़ूंगी, मैं आपको निराश नहीं करूंगी। प्रियंका ने wayanad निर्वाचन क्षेत्र के अपने दो दिवसीय प्रचार अभियान के दूसरे दिन चार जगहों पर नुक्कड़ सभाएं की। इस उपचुनाव में प्रियंका का मुकाबला वाम लोकतांत्रिक मोर्चा के दिग्गज नेता सत्यन मोकेरी और पूर्व विधायक भाजपा प्रत्याशी नव्या हरिदास से है, जो कोझिकोड निगम में दो बार पार्षद रह चुकी हैं। आपको बता दें, उपचुनाव में कांग्रेस प्रत्याशी के रूप में प्रियंका पहली बार चुनावी मैदान में उतरी हैं। इस साल लोकसभा चुनाव में रायबरेली निर्वाचन क्षेत्र से जीत हासिल करने के बाद rahul gandhi ने wayanad सीट खाली कर दी थी, जिसके बाद ये उपचुनाव जरूरी हो गया था। आपको बता दें कि ये उपचुनाव तेरह नवंबर को होने हैं और इसके लिए priyanka gandhi लगातार wayanad में जोरदार प्रचार कर रही हैं।